आपने बहुत से चमतकार देखें होंगे पर जो आज हम आपको बताने जा रहे हैं उसे सुनकर आपके होशोर जाएंगे मां की कोख में बच्चा नौ महीने रहता हैं उसके बाद उसका जन्म होता है लेकिन कभी अपने ऐसा सुना है कि किसी इंसान को मरा हुआ मान लिया गया हो लेकिन वेग फिर जिन्दा हो जाए ऐसा करीबार सुना होगा लेकिन मरा हुआ इंसान किसी को जीवन दे जाए ऐसा चमतकार आपने शायरद ही कभी सुना होगा जी हाँ, साउथ ब्राजील में एक एसावा क्या सामने आया है, जिसे देखकर मेडिकल जगत भी हैरान हो गया हुआ यू की सिल्वा नाम की महिला को, किसी घटना में चोट लगने के कारण ब्रेन स्ट्रॉक्ट हुआ जिसके बाद उसके पती ने उसे अस्पताल में एडमेट कराया चेक अप के दोरान पता चला कि उसका ब्रेन डेड हो चुका है लेकिन उस वक्त उसके गर्ब में नो हफते का बच्चा पल रहा था ऐसे में डॉक्टरों की टीम ने तोरंथी सिल्वा को वेंटिलेटर में रख दिया किसी को यकीन नहीं था कि बच्चे भी जिन्दा बच सकेंगे लेकिन दिन बीते गए करीब एक स्वते इस दिनों बाद ब्रेंडेट सिल्वा ने जुडवाम बच्चों को जन्म दिया सिल्वा के पतिक को यकीन नहीं था कि पत्नी के ब्रेंडेट गोशितोने के बाद भी उनके बच्चे जिन्दा रहेंगे अब भविशे में देखना यह होगा कि बच्चे सामाने बच्चों की तरह विवार करते हैं या नहीं